सुप्रभात बच्चों, आज हिंदी वसंत भाग एक का पाठ दो का अंतिम भाग पढ़ने जा रहे हैं और वह है बचपन। लेखिका अपने बचपन की दास्तां बताती है। आप भी बचपन के दिन से गुजरे हैं बच्चों। बचपन के दिन इतने सुहावने होते हैं जिसमें कोई गम न खुशी, आनंद में बच्चे रहते हैं। और बच्चे क्या क्या करते हैं, पहले क्या होता था लेखिका बताती है, और अब क्या होते हैं, पहले कौन से खेल होते थे, अब कौन से खेल होते हैं। इस पाठ को अच्छे से पढ़िए। मैं अंतिम शेष भाग यानी गद्यांश बताने जा रही हूँ और यह लिखा है कृष्णा सोबती ने। अभी मैंने अपने छोटे भाई का टोपा उठाकर सिर पर रखा, कुछ अजीब लगा, अच्छा भी और मजाकिया भी। तब की बात थी, अब तो चेहरे के साथ धुल गुल मिल गया है चश्मा। जब कभी उतरा हुआ होता है तो चेहरा खाली खाली लगने लगता है। याद आ गया वह टोपा, काली फ्रेम का चश्मा और लंगूर की सूरत सा। इन दिनों शिमला में मैं सिर पर टोपी लगाना पसंद करती हूँ। मैंने कई रंगों की जमा कर ली है। वहाँ कहाँ दुपट्टों का ओढ़ना और कहाँ सहज सहज सुलभ सुभीले सुभीते वाली हिमाचली टोपियाँ। बच्चों, इस पाठ को ध्यान से पढ़िए और ये कुछ प्रश्न दिए हैं, इन्हें अपनी नोटबुक में जरूर कीजिए, याद भी कीजिए। धन्यवाद।